हेलो दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे ओनलाइन चैनल अराध्या अरेअस एकड़िमी में दोस्तों पूरे राजस्तान में जितनी भी परतियोगी परिक्षाएं आई जित होती है उन सबी प्रतियोंगी प्रिक्षाँ में दोस्तों आपको काफी सारे प्रेश्ण है वो देखने को मिलते होंगे ठीक है और दोस्तों आज माथके लिए अठरा सु सताओन की प्रान्ति से समंदित डोप साठ प्रेश्ण लेके आया हूँ जो आपकी परिक्षा की दरिश्टी से अत्यांत महतोपुन हैं, आपको इन प्रस्टों को रटना है, साथी में दोस्तों इन प्रस्टों की व्याख्या भी बताई जाएगी, जिससे आपका ये टोपिक अगर नई भी पड़ा हुआ हो, तो भी दोस्तों आपको ये टोपिक है वो याद हो जाएगा ठीक है अराद्यार एस अकेडमी के यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकनों को दबाएं वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं पहला प्रेस्ट ने पहला प्रेस्ट देखिए चार्ल् ल्यासत के रेजिडेंट थे तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा वो है दिल्ली रियासत के रेजिडेंट थे कौन? चाल्स मेटकोफ याद रखना तो इसका राइट आंसर दे नमबर का उप्शन सयुतर ठीक है आगे देखे राजस्तान में आवा का विद्रोह किस के नेतरतों में हुआ तो दोस्तों आवा का विद्रोह किस के नेतरतों में हुआ तो दोस्तों आपने तो नाम तो सुनाई होगा आवा का ठाकुर कुसाल सिंग ठीक है आवा का ठाकु ठाकुर कुसाल सिंग तो इनी के नेतरत्व में दोस्तों ये विद्रोह है हुआ था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दे नंबर का उप्शन सही उत्तर ठाकुर कुसाल सिंग आगे देखें बहुती अच्छे अच्छे लेवल के प्रसन है ठीक है एक दो प्रसन आपको 1817 188 में किस ने की थी ठीक है जो पहली धियासत थी तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वहें करूली करूली दियासत दोस्तों ऐसी थी जिसने सरोफ़धम अंग्रे esimerk Halo से संदी दिया दुबार देखिए बहुत ही अच्छा प्रस्न है यहां पर देखिए दोस्तों कि जोदपुर राज्य के किलेदार को उस किलेदार का अपने को नाम बताना है ठीक है तो जोदपुर राज्य के किलेदार को 1857 में आववा में करांतिकारियों ने मोत के घाट उतार दिया था ठीक है तो उसका नाम क्या था तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों किस ने किसको मोत के गाट उतार दिया था तो इसका राइट आंसर वो है अनाड सिंग को ठीक है इसको ओनाड सिंग भी आप बोल सकते हैं अनार सिंग भी आप इसको बोल सकते हैं ठी नमबर का जो option है वो इसका right answer ठीक है आगे देखिए इसमें पांच नमबर का प्रेस ने कोटा में 1857 के विद्रो का नेतरत्व करता कौन था तो देखिए कोटा में जो करांती हुई थी ये दोस्तों 15 अक्टुमबर 1857 को हुई थी कब हुई थी 15 अक्टुमबर 1857 को कोटा में विद्रो है हुआ था 1857 की करांती का ठीक है इस कोटा में देखिए नेतरत्व है वो जैदयाल वे महराब खां के नेतरत्व में ये करांती हुई थी तो इसका right answer क्या हो जाएगा बै नमबर का option जैदयाल वे महराब खां ठीक है आगे देखिए दोस्तों इसमें 6 नमबर प् सत्रा को 9 नमबर 1817 को करोली राज्ये ने अंग्रेजों से सर्व पर्थम संदी की थी ठीक है तो इसका right answer हो जाएगा ए नमबर का option right answer ये प्रेस्न है ये बहु ज़्यादा महतोपुन है ये भी आपको इसमें याद रखना है ठीक है आगे देखिए राजपुताना की किस ए अंग्रेजों ने बरतपुर पर आकरमन किया लेकिन दोस्तों जीत नहीं पाए उसके बाद में दोस्तों बरतपुर वालों को मनाने के लिए बाइबल का सारा लिया था अंग्रेजों ने और उनको समझाया था विश्वास दिलाया था ठीक है तो ये राजपुताना की एक म तो दोस्तों यह गांदिवादी एवं सर्वोदी नेता थे सिद्राज डड़ा दैनम्बर का ओप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है राजस्तान में 1857 में पर्थम विद्रोह कहां हुआ तो यह तो दोस्तों सब को पता होना चीए जो पर्थम विद्रोह है वो दोस्तों नसीराबाद में हुआ था कहां पर हुआ था नसीराबाद में और कब हुआ था तो दोस्तों 28 मई को हुआ था ठीक है विद् किस ने किया था तो दोस्तों पंदरवी नेटिव इंफेंट्री ने ठीक है ये एक सेनिक टुकडी थी उसने दोस्तों ये विद्रोहे किया था ठीक है ये पैदल सेना थी पंदरवी नेटिव इंफेंट्री ठीक है और फिर देखे विद्रोहे तो पंदरवी नेटिव इंफे यानि कि दो बटालियन हो गई एक तो पंदर वी नेटीव इंफेंट्री और एक तीस वी नेटीव इंफेंट्री ठीक है ये दोनों आपस में मिल गए थे ठीक है और दोस्तों मिलकर इन्होंने क्या किया कि दोस्तों दो तीन अंग्रे जदिकारी थे उनको मार दिया था उनके इसका राइट आंसर बे नंबर का उप्षन सहीतर आगे देखें अठारा सो सतावन के विद्रोव के समय जोदपूर के महाराजा तक्त सिंग ने किसके नेतरत्व में सेना अजमेर भेजी तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह कुसाल सिंग सिंग्वी के तो इसमें एनमबर उप्षन राइट आंसर है आगे देखें राजस्तान की पहली रियास्त कौन सी थी जो डॉक्ट्रिन ओफ लेप्स के अंतरगत हस्तगत हुई थी ठीक है उसे रियास्त का नाम अपने को बताना है यानि कि जो डॉक्ट्रिन ओफ लेप्स के अंतरगत हस् तो सब को पता है वो थी करो ली ठीक है से नंबर का ओप्षन इसका राइट आंसर हो जाएगा ठीक है आगे देखिए निम्भा हेडा पर अधिकार करने में अंग्रेजों की मदद किस राज्य की सेना ने की थी तो वो की थी दोस्तों मेवाड की सेना ने तो इसका बै नंबर उप्षन राइट आंसर हो जाएगा आगे देखिए दोस्तों इसमें तेरा नंबर का प्रेशन है कुआडा भीलवाडा ठीक है यानि कि कुआडा नामक इस्तान पर ट्याटा टोपे की सेना का मुकाबला किस अंग्रेज अफसर की सेना के साथ में हुआ था तो दोस्तों किस ठीक है आगे देखिए दोस्तों इसमें तो इसका राइट आँसर टैर नामबर और उप्षन देखे जोदपूर लीजन के सेनिकों ने किस चावनी में करांती का उद्धवोस किया जोदपुर लीजन के सेनिकों ने किस छावनी में करांती का उदगोस किया तो ये किया था दोस्तो एरिनपुरा में ठीक है एरिनपुरा जो छावनी थी उसमें दोस्तो इन्होंने उदगोस किया था ठीक है ये भी आपको इसमें याद रखना है और यहीं से ही चलो दिल्ली म नारा फिरंगी का नारा भी दिया गया था ठीक है आगे देखिए इसका राइट आंसर से नंबर उप्शन नेक्स्ट निम्न लिखित में से कोटा में अठारा सो सताउन की करांती का नेता था तो कौन था तो अभी मैंने आपको बताया था कि दोस्तों देखिए छह सेनिक संद्राक्टुमबर 1857 को यह करांती हुई थी और जैदेयाल वे महराब खां ने इस करांती का नेतरत्व किया था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेनिम्बर का उप्शन सयुत्तर एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों उस समय कोटा का राजा था राज मेजरबं ठीक है जो परटिकल एजन्ट मेमेजर बॉटन उसको दोस्तों मार दिया गया था और उसका नास को पूरे कोटा में गुमाया गया था तो और दोस्तों राम से का कईंगं से बटन की हत्या की जिम्मिदारे वाले एक पत्र पर जबर्दस्ती भी अस्ताक्षर करवाए थे इनकरामतिकारियों नहीं ये भी आपको इसमें याद रखना है तो इसका राइट आंसर जैदयाल से नमबर उप्शन से उतर आगे देखें आवा के ठाकुर कुसाल सिंग को किस ठिकाने द्वारा सरन दी गई तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है क इसके द्वारा दी गई तो यह दी गई दोस्तों कोठारिया कोठारिया में दोस्तों इनको सर जो क्या दी गई शरन दी गई थी तो इसका राइट आंसर दे नमबर का जो ऑप्शन है वो बिलकुल से उतर हो जाएगा ठीक है आगे देखिए सतरा नमबर का प्रेशन है 1857 की करांती के दोरान मेजन बरटन और उसके दो पुत्रों दो पुत्र है वो कहा मारे गए थे अच्छा प्रेशन है मैंने अभी आपको बताया कि दोस्तों मेजन बरटन की हत्य है वो कहा की गई बताया था भी आपको कोटा में ठीक है और मेरजर बट्रन के साथ में उनके दो पुत्रों को भी मार दिया गया था और उनके साथ में दोस्तों उनका एक परसनल डॉक्टर भी था उसको भी मार दिया गया था ठीक है संदी की बातचीत की थी तो किस ने राजपुताना की देशी रियास्तों के साथ 18178 की अधिनस संदी की बातचीत की थी तो किस ने तो यह की थी दोस्तों किस ने तो वो है चार्ल्स मेटकोफ ने ठीक है ए नमबर का उप्शन राइट आंसर हो जाएगा इंपोडेंट प्रेस नहीं भी आगे देखे राजस्तान की कौन सी देशी रियास्त ने बिर्टिस सरकार के साथ सबसे अंत में परत्यपन संदी की तो दोस्तों सबसे अंत में बिर्टिस सरकार के साथ में जो संदी है वो किस रियास्त ने की थी तो वो की थी दोस्तों किस ने जह सलमेर ने किस ने जह सलमेर ने क्या सही है नहीं सबसे लाश्ट में कीती दोस्तों सिरोई ने तो इसका राइट आंसर ए नमबर का ओप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखिए राजस्तान में सवतंतरता की आजादी का गड़ किसे का जाता है तो ये का जाता है दोस्तों भीलवड़ा को ठीक है सापुरा भीलवड़ा वहीं के तो थे ठाकुर कुसाल सिंग वगरा सब ठीक है तो इसका बैनमबर का ओप्शन राइट आंसर आगे देखिए राजस्तान में ब्रिटीश सरकार का कारियला इस्तित था तो ब्रिटीश सरकार का जो कारियला है वो कहां पर इस्तित था तो ये था आबू के अंदर कहां पर था आबू यानि की माउंट आबू में था कारियला है ठीक है देखिए आपको बता दूं कि 1845 में आबू में मु सेखावाटी बिग्रेड का मुख्याले का आइस्तित था तो ये था दोस्तों जुन-जुनु में बे नमबर का उप्षन राइट आंसर हो जाएगा तो दोस्तों जोधपूर के माराजा कौन थे? अब ही मैंने आपको बतायो था कि जोधपूर के माराजा तक्त सिंग थे तक्त सिंग तो इसका राइट आंसर uh नमबर का उप्षन सही उत्तर है आगे देखें आवा के युद में किस बिर्टिस पोर्टिकल एजेंट की हत्या कर दी गई थी तो दोस्तों आवा के युद में ठीक है आवा का युद हुआ था दोस्तों 20 जनवरी 1858 ठीक है और करनल हेम्स करनल होम्स तथा हंसराज जोसी ने आवा पर आकरमन किया था और कु लोड़ कर मेवाड साहता के लिए चला गया था ठीक है और होमस ने आवा पर अधिकार कर लिया था और जो सुगाली माता थी ठीक है उनकी मूरती उठा कर लेके चला गया था ये कौन होमस ठीक है तो हत्या किसकी कर दी गई थी तो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा व 25 नमबर प्राशन इसमें देखे 20 जनवरी 1858 को किस अंग्रेज सरकार ने आवा पर आक्रमन किया बहुत एच्छा प्रस्न है यहां पर देखे 20 जनवरी 1858 को किस अंग्रेज सासक ने आवा पर आक्रमन किया तो मैंने अभी आपको बताया करनल होमस नहीं किया था ठीक है तो इसका राइट आंसर दे नंबर का उप्शन सहुत्तर ठीक है आगे देखे राजस्तान में रियास्तों पर प्रभावी नियंतर ने तापित करने के लिए एजी जी का पद सरजित किया गया तो एजी जी का जो पद है वो कब सरजित किया गया तो ये तो आपको पता हो ना चीए दोस्तों ठीक है कब सरजित किया गया था देखे 1832 इस्वी में राजस्तान में पहली बार एजी जी जी यानि की एजेंट टू ग और 1857 की क्रांती के समय जोर्ज पेट्रिक लोरेंस ये राजस्तान का एजी जी था, ठीक है, और ये एजी जी बनने से पहले, यानि कि जोर्ज पेट्रिक लोरेंस एजी जी बनने से पहले मेवाड के पोर्टिकल एजेंड थे, ठीक है, मेवाड के पहले पोर्टिकल एजेंड थे तो ये भी आपको इसमें याद रखना है तो 1832 में एजी जी का पद है वो सरजित किया गया था आगे देखें भारत की सवतंतरता के समय विकानेर राज्य का सासक कौन था तो उसका नाम है दोस्तों वो है महराजा सारदुल सिंग तो बैनमबर उप्सन राइट आंसर आग सबNow यह रखने के नाम पर शेखावारटी बिग्रैड की स्थापना कब कि हुई leas तो इसकी स्तापना दोस्तो अठारा सो पैस्तीस में हुई थी, सेखावाटि बिग्रेड की स्तापना और इसका मुख्याल कहां पर था, तो जुन-जुनु में, ठीक है? आगे देखें, भारत की सवतंतरता के समय जोधपूर राजे का सासक कों था? भारत की सवतंतरता के समय जोदपुर राजे का सासक कौन था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हो है महाराजा हनुमन सिंग ये बहुत कतरना गाजमी थे महाराजा हनुमन सिंग है ये दोस्तों पाकिस्तान में सामिल होना चाहते थे और सरदार पटेल जी इनको समझाने के लिए गए वे थे और साथ में जो रियास्ती सचीव था वीपी मेनन वो भी साथ में गए वे थे तो समझा रहे थे अनुमन सिंग को लेकिन अनुमन सिंग मानत नहीं रहे थे तो VP मेनन कुछ बोल गया होगा तो इन्होंने क्या किया कि बंदूक निकाल के और सीधी VP मेनन के करपटी में रख दी ती यानि कि सर पर बंदूक तान दी थी किसने तो दोस्तों हनमन्त सिंग ने फिर बाद में दोस्तों समझाया कि मांजाओ ऐसे ऐसी बात है का नेता था तो ये जैदेयाल से नंबर उप्शन राइट अंसर में आगे देखिए अठारा सु सताउन की करांती के समय राजस्तान में कितनी बिर्टिस चाउनिया थी तो यह तो सब को पता होना चाहिए दोस्तों देखिए छह से निक चाहउनिया थी कौन-कौन सी है तुम आपको बता देता हूं नसीराबाद अजमेर एक नीमच मद्देप्रदेश वर्तमान में मद्देप्रदेश में है ठीक है पहले राजस्तान में थी नीमच मद्देप्रदेश दो देवली टौक तीन एरिनपुरा पाली चार ब्यावर अजमेर छे खेरवाड़ा उदैपू सबसुलल 4 př. 6 टोटल 6 सेनिक चावणिया Calvin थी टीक है नसीरबाद नीमच देवली एरिशा ब्यावर और खेरवाड़ा यो def. और ब्यावर और खेरवाड़ा सेनिक चावणियों में कुरांती नहीं हुई थी यह भी आपको इसमें याद रखना है तो इसका राइट आनसर द आपको बताया था कि जोर्ज पेटरिक लोरेंस ये 1877 की करांती के समय राजस्तान के एजी जी थे ठीक है यानि कि एजेंट तो गवरनर जनरल और ये जोर्ज पेटरिक लोरेंस है ये दोस्तों मेवाड के पहले पोटिकल एजेंट रहे हुए थे पहले फिर बाद में दोस्तो तो इनको एज़ीजी बनाया गया था, तो इसका right answer, से नंबर का options right, आगे देखिए, Congress ने किस अधिवेशन में देशी राज़ियों में तो इसका right answer हो जाएगा, वो है दोस्तो, हरीपुरा अधिवेशन गुनी 138 में, से नमबर का जो उप्षन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट निम्न मेंसे किसने राजपुताना की देशी रियास्तों के साथ अठारा सो सत्रा अठारा की अधिनस्त संदी की बातचीत की थी निम्न मेंसे किसने राजपुताना की देशी रियास्तों के साथ 1817-18 की अधिनस्त संदी की बादशित की थी तो ये की थी दोस्तों किसने तो चाल्स मेटकॉफ ने ठीक है तो इसका बै नमबर उप्सन राइट आंसर आगे देखें कुसाल सिंग की पराज़े के बाद बिर्टिस सेना ने आववा पर कबजा किया था तो कब किया था ये किया था दोस्तों 24 जनवरी 1858 को 24 जनवरी 1858 को दोस्तों आववा पर अधिकार कर लिया था बीस जनवरी को शुरू हुआ था और चोबीस जनवरी को अधिकार कर लिया था ए नमबर उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है अठारा सो सतावन की करांती के समय दोलपुर का सासक कौन था तो दोलपुर का सासक था दोस्तो कौन तो भगवंत सिंग था जो दोलपुर का सासक तीक है आगे देखिए राजपुताना एजेंसी की स्तापना कब और कहां हुई थी तो राजपुताना एजेंसी की स्तापना है ये दोस्तो अठारा सो बतीस में अजमेर में हुई थी अलवर ने बिर्टिस इस्ट इंडिया कंपनी के साथ संदी कब की थी तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सितंबर नौंबर अठारा सो तीन में सितंबर नौंबर अठारा सो तीन में दोस्तो बरतपूर एवं इस्ट इंडिया कंपनी ने संदी की थी तो इसका राइट आंसर अनमबर का उप्षन सेयुत्तर हो जाएगा ठीक है आगे देखे राजस्तान में अठारा सो सतावन में पहला विद्रोय कब और कहां हुआ था तो पहला विद्रोय अठाइस में अठारा सो सतावन को नशीराबाद में हुआ था से नमबर का उप्षन राइट आंसर हो जाएगा आगे देखे अठारा सो सतावन की करांती के समय एजेंट टू गवर्नर जनरल राजपुता ना कौन थे तो दोस्तों और महराब खां आगे देखे निमने में से किस सतावन पर अठारा सो सतावन की करांती के दुरान मोक मेशन है वो मारा गया तो मोक मेशन है ये मारा गया तो ये मारा गया था दोस्तों आवा में ठीक है तो इसका बै नमबर का उप्षन राइट आंसर हो जाएगा आगे अपनी सपत भंग की है क्या उन्होंने अवद पर अधिकार नहीं किया अतै उन्हें यह अपेक्षिया नहीं करनी चाहिए कि भारतिये अपनी सपत का अनुपालन करेंगे 1857 की करांती के संदर्ब में यह किस ने कहा था तो यह कहा था दोस्तों किस ने तुम मुहम्मद अली बेग ने कहा था किस ने कहा था मुहम्मद अली बेग ने इंपोडेंट प्रसन है ठीक है आगे देखे राजस्तान के किस राज्य ने करांती के समय कोटा माराव की साहता की तो यह की थी दोस्तो करोली ने ठीक है से नंबर का उप्शन राइट आंसर कोटा मारा और राम सिंग सेकिंड को नजर बंद कर दिया था करांती कारियर ने तो फिर दोस्तो करोली वाले गए थे उनको चुडाने के लिए ठीक है तो यह भी आपको इसमें याद रखना है ठीक आगे देखे करोली का उस समय सा सकता मदन पाल और मदन पाल ने दोस्तो राम सिंग सेकिंड को छुडाया था आगे देखे बैरकपूर की चावनी में प्रमुकरांती कारी कोन थे तो उनका नाम था दोस्तों वो है मंगल पांडे बैनमबर का उप्शन राइट आंसर हो तो दोस्तों नीमत से भागे अंगरेज मइलाओं वह बच्चों को किस गाओं में सरन मिली थी तो देखे किसने सरन दी थी तो दोस्तो एक रुगाराम नामक एक किसान था ठीक है उसने दोस्तो ये सरन दी थी किसने रुगाराम याद रखना नाम आपको बता देता हूँ रुगाराम नामक एक किसान ने है वो इनको सरन दी थी और ये दोस्तो डूंगला गाउं जो चितोड़ गड़ में पड़ता है डूंगला गाउं में रुकाराम नामक किसान ने इनको सरण दी थी ठीक है और फिर बाद में दोस्तो वहां से ये भागे थे कि मेवाड का जो पोर्टिकल एजेंट सोवर्स ठीक है इन अंग्रेजों को उधरपूर पहुचाता है और वहां पर दोस्तो माराना सवरूप सिंग इनको जग मंदिर महलों में वहां पर रखवाता है ठीक है तो इसका राइट आंसर डूंगला जो चितोड़ गड़ में पड़ता है किसान का नाम था रुगाराम ठीक है आगे देखे अठारा सो कि लोक देवी मानने जाता है जिसकी मूर्ति को अंग्रेज अजमेर ले गए थे तो दोस्तो मैंने आपको बताया था अभी थोड़ देर पहले कि आवा का युद हुआ था जिसमें करनल हेम्स है उसने दोस्तों आवा पर अधिकार कर लिया था और अधिकार करने के बाद मे कि कुल्डेवी मानी जाती है ठीक है इनको ये उठा ले गया था अजमेर अब देखिए सुगाली माता के बारे मापको बता देता हूँ देखे सुगाली माता इसके दस सिर और चोवन हाथ थे दस सिर और चोवन हाथ यहें दस सिर और चोवन हाथ वाली काले संग्मरमर की मूरती है जिसे करनल होमस ने अजमेर के राजपताना मूजियम में रखा था और वर्तमान में ये दोस्तो पाली के बांगड मुजियम में रखी हुई है ये भी आपको इसमें याद रखना है ठीक है तो इसका राजपूत राज्यों से किस ने संदी की थी तो ये किती दोस्तो लोड हैस्टिंग्स ने ठीक है दे नमबर का उप्शन राइट आंसर इंप पूड़एंट है ये भी आगे देखे राज्ये के किस अभी लेखगार में 1857 की करांथी के लगबग दोसो विदोफी सेनिकों की सूचिक उपलब्ध है बहुत अच्छा प्रसन है तो वो अभी लेखागार कौन सा है जहां पर अठारा सो सतावन की करांती के लगबग दो सो विद्रोई सेनिकों की सूची उपलब्ध है तो इसका राइट आंसर हो जाएको वो है राजस्तान राज्या बिलेखागार बिकानेर में वहाँ पर आज भी दो सेनिकों के नाम लिखे हुए हैं जिन्नोंने विद्रोई किया था आगे देखे त्याटा टोपे अठारा सो सतावन की करांती के समय कितनी बार राजस्तान आये थे तो कितनी बार राजस्तान आये थे तो ये दोस्तों दो बार राजस्तान आये थे ठीक है तो इसमें बै नंबर उप्शन राइट आंसर तो वो किला कुन सा था तो वो था दोस्तो आवा का किला और आवा के किले के उपर दोस्तो मौक मेशन का सिर है वो लटका दिया गया था तो इसमें से नमबर उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है महराब खां वै दयाल खाने कहां विद्रो किया तो दोस्तो कोटा में विद्रो किया था राम सिंग सेकंड को नजरबंद कर दिया था आगे देखिए राजस्तानी लोक गीतों में किस युद को काले वै गोरो का युद भी कहा जाता है या गोरो वै कालो का ठीक है देखिए कौन से युद को का जाता है देखिए दो युद मैतोपूर माने जाते हैं तीन मान लो ठीक है तीन युद है वो सबसे ज़्यादा मैतोपूर है एक तो है आववा का युद जो मैंने अभी बताया जो मेक मोशन को मार दिया गया था और उसका सिर है वो किले क पर लटका दिया गया था तो ये तो था आवा का युद जो 20 जनवरी 1858 को हुआ था दो युद और है एक तो है बिथोड़ा बिथोड़ा का युद जो पाली में हुआ था आठ सितंबर 1857 को हुआ था ठीक है और दूसरा है चेलावास का युद जो इसके ठीक 10 दिन बाद में यानि की 18 सिप्तंबर 1857 को हुआ था चेलावास का युद और चेलावास के युद को ही काले गोरो का युद कहते हैं और इसमें दोस्तों कौन-कौन थे तो जो जो एजी जी थे रादस्तान के और पोर्टिकल एजेंट मेक मोशन ये दोनों तो एक तरफ थे और दूसरी तर हो जाएगा वो है ठाकर कुसाल सिंग और मेक मोशन के बीच में यहां युद हुआ था ठीक है इसमें जोर्ज पेटरिक लोरेंस देनी रिखा तो आपको बै नंबर का उप्शन सभी करना है आगे देखिए किस आयोग की सिफारी सो पर ठाकर कुसाल सिंग को रिया किया गया वो कौन से आयोग देखिए कुसाल सिंग की जाच के लिए अंगरिजों ने टेलर कमिशन बनाया था क्या बनाया था टेलर कमिशन और दोस्तों उसे टेलर कमिशन के नुसार कुसाल सिंग को रिया कर दिया गया था तो इसका राइट आंसर बै नंबर का उप्शन सभी तर आ आठ सितंबर है ठीक है आठ सितंबर अठारा सितंबर को तो चेलावास का युद हुआ था तो बितोड़ा का युद में आवा के ठाकुर कुसाल सिंग ने 8 सितंबर 1857 को जोदपूर राजा तक्त सिंग वे कैप्टन हीत कोट को पराजित किया था वर्तमान में विथोड़ा कौन से जिले में है तो दोस्तों विथोड़ा है वो वर्तमान में कौन से जिले में है अब भी मैंने आपको बताया था वितोडा का युद जो पाली में हुआ था ठीक है याद रखना है तो इसका राइट आंसर वो है A number का option से युद तर ठीक है और इसमें युद में कुसाल सिंग है वो जीत गया था और जोदपूर का जो किलेदार था ठीक है जिसको अपन अना पर्थम 1857 की करांती की सुरुवात कब हुई तो 28 मई 1857 को ठीक है तो इसमें बे नंबर उप्शन राइट आंसर आगे देखिए भारत छोडो आंदोलन के संचालन है तू आजाद मोर्चा का गठन का हुआ तो दोस्तो आजाद मोर्चा का गठन है वो जैपूर में हुआ थ से नंबर उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है 1857 की करांती में नसीराबाद चाहुनी में विद्रोय बढ़कने का पर्मुक कारण क्या था तो विद्रोय बढ़कने का जो पर्मुक कारण है वो है दोस्तो इसमें अजमेर इस्तीत पंदरवी नेटीव बंगाल नेटीव इ हो जाएगा आगे देखिए इसमें 60 नंबर प्रेशन निम्न में से कौन सा इस्तान 1857 की करांती का केंदर नहीं था तो यहां पर देखिए अजमेर नीम अचावा ये तीनों थे लेकिन जैपूर है वो 1857 की करांती का केंदर नहीं था तो इसका राइट आंसर 10 नंबर का झाल